नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं पे छोटे से कंपनी के बारे में जो Multibagger स्टॉक है, उन्होंने अनाउंसमेंट किया है Buyback का। तो यहाँ पे कौन सा Buyback आने वाला है, ओपन Buyback आएगा या फिर टेंडर Buyback आएगा, इसका जो फायदा है शेयर होल्डर को क्या होने वाला है, पूरे डिटेल में बात करने वाले। तो जैसे कि हम लोग बात करने वाले Ajanta Pharma Ltd के बारे में, इसके जो लॉन्ग टर्म के रिटर्न है सात हज़ार परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे। कंपनी ने बहुत ही शानदार रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर को। आने वाले समय में कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। तो इस वीडियो में देखने वाले नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा Ajanta Pharma का। तो देखिए, कभी भी Stock Market में जो पैसा लगाते हैं कंपनी का बिजनेस देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिर्फ Buyback बोनस यहाँ पे डिविडेंड के चक्कर में नहीं जाना है, कंपनी करती क्या है वो देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए, ये कंपनी फार्मा सेक्टर में कंपनी काम करते हैं तो बिजनेस तो बहुत ही शानदार है। तो देख लेते हैं Buyback का न्यूज़ क्या है। देखिए, Buyback मतलब होता क्या है, कंपनी क्या करते हैं, अपने जो शेयर्स रहते हैं वापस से शेयर होल्डर से मांग के लेते हैं और उसके बदले यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा प्राइस देने के लिए तैयार होते हैं। फॉर द एग्जांपल, कोई स्टॉक है उसका थाउजेंड रुपये प्राइस ऐसा कंसिडर करते हैं, अगर उसका Buyback लाते हैं कंपनी तो उसके ऊपर लाना पड़ेगा। फॉर द एग्जांपल, कंपनी बारह सौ रुपये के आसपास Buyback लाते हैं तो दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देके कंपनी क्या करते, अपने कंपनी के खुद के स्टॉक वापस कर लेते। तो कंपनी ऐसा क्यों करते, क्योंकि कंपनी प्रॉफिट में रहते, इसके से कंपनी को अपने ऊपर ट्रस्ट रहता है और इसके से कंपनी का मैनेजमेंट ऐसे Buyback लेने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग टाइप के Buyback रहते हैं, जैसे कि ओपन मार्केट रहता है, टेंडर Buyback रहते हैं। तो ओपन मार्केट में होता क्या, इतना कुछ फ़ायदा नहीं होता। जैसे मार्केट खोलेगा वहाँ पे जाके कंपनी खुद से यहाँ पे स्टॉक बाई करने की कोशिश करेंगे Buyback के प्रोसेस में। लेकिन टेंडर Buyback बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर टेंडर Buyback आता है तो स्टॉक में बहुत ही बड़ी तेजी आने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या करते हैं, कंपनी खुद से शेयर होल्डर के पास जाते हैं और यहाँ पे शेयर्स मांगते हैं। तो जैसे कि अगर यहाँ पे थाउजेंड रुपये प्राइस है तो कंपनी क्या करेगी, बारह सौ रुपये देने के लिए तैयार होगी और आपके पास से एक फॉर्म फिल करके लेगी और उसके बदले आप लोगों के यहाँ पे एक्स्ट्रा दो सौ रुपये मिलेंगे पर शेयर। तो ऐसे एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे कंपनी Buyback कब करते, अगर कंपनी के जो रिजर्व है लगातार बढ़ते तो उस केस में यहाँ पे कंपनी Buyback लेने की कोशिश करते। तो दो हज़ार बाईस के डेटा के हिसाब यहाँ पे Ajanta Pharma के पास लगभग तीन हज़ार सौ करोड़ के आसपास यहाँ पे रिजर्व है, मतलब कंपनी के पास बहुत ही ज़्यादा पैसा है, इसके से कंपनी Buyback लाने की कोशिश करे। तो ये आप लोग पढ़ सकते हैं breaking news के, Ajanta Pharma to consider share buyback on March ten. तो यहाँ पे दस तारीख को यहाँ पे Ajanta Pharma का जो भी बोर्ड का मीटिंग है यहाँ पे होने वाला है और कंपनी यहाँ पे डिसाइड करेगी कि ओपन Buyback लेना है या फिर टेंडर Buyback लेना है और उसका जो प्राइस है क्या रहेगा। अभी तो फिलहाल जो कंपनी का स्टॉक का प्राइस है यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये के आसपास चल रहा है। अगर फॉर द एग्जांपल कंपनी बारह सौ रुपये का या फिर चौदह सौ रुपये का टेंडर Buyback लाते तो वहाँ तक स्टॉक भागने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है।
ये तो गए कंपनी के buyback के बारे में। तो क्या कंपनी सच में यहाँ पे बिजनेस कर रही कि नहीं? पिछले तीन साल का जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है लगातार बढ़ रहा है। 2022 में कंपनी को लगभग 719 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो सोच सकते हैं कंपनी का प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, इसके से स्टॉक लगातार भाग रहा है। कंपनी के बैलेंस शीट तो बहुत ही शानदार है, लेकिन यहाँ पे रिस्क ये है कि कंपनी बहुत ही छोटी होने का कारण यहाँ पे जब भी करेक्शन आएगा स्टॉक आराम से 40 से 50 परसेंट गिर सकता है। तो कंपनी का नेक्स्ट टारगेट क्या यहाँ पे 2000 रहेगा। देखिए यहाँ पे अगर buyback आता है, टेंडर buyback आता है तो स्टॉक भागने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो उस टाइम यहाँ पे देखना पड़ेगा 10 तारीख को कि कंपनी कौन सा buyback लेते हैं और उसका जो प्राइस रहेगा क्या डिसाइड करेगी। ये तो था आज का वीडियो Ajanta Pharma के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।